Hello friends, welcome back to my YouTube channel Sikho Hindi Me. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं, अगर आपके पास भी है Jio Phone Next और दोस्तों आप इसमें अपने वॉलपेपर को चेंज करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, आइए जानते हैं। तो दोस्तों आप अपने फ़ोन के वॉलपेपर को चेंज करने के लिए आपको अपने फ़ोन की स्क्रीन पे इस तरीके से टैप करके रखना है। जैसे आप इस पर टैप करके रखेंगे तो आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस शो हो जाएगा। फिर दोस्तों आपको यहाँ पे वॉलपेपर वाले ऑप्शन पे कर देना है टच। इस पर टच करने का दोस्तों आपके सामने कुछ तरीके का इंटरफेस शो हो जाएगा। फिर आपको अपने पेज को स्लाइड करना है ऊपर की तरफ। जैसे दोस्तों अपने पेज को स्लाइड करेंगे ऊपर की तरफ तो आपके सामने देखिए यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के वॉलपेपर शो हो जाएंगे। तो इसमें दोस्तों आप जिस तरीके का वॉलपेपर लगाना चाहते हैं उस वाले ऑप्शन को आपको टच कर लेना है। जैसे कि यहाँ पे आप टेक्सचर, लाइफ, अर्थ, आर्ट, जिस जैसा भी आप वॉलपेपर लगाना चाहेंगे। तो मैं यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ लाइफ। लाइफ पे सिलेक्ट करने का देखिए आपको यहाँ पे और भी डिफरेंट टाइप के वॉलपेपर शो हो जाएंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आपको वो वॉलपेपर सिलेक्ट कर लेना है जो वॉलपेपर आप लगाना चाहते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ, ये सेकंड नंबर पे जो वॉलपेपर है इसको मैंने किया सिलेक्ट। सिलेक्ट करने का दोस्तों यहाँ पे आपके सामने मिलेगा नीचे की तरफ राइट वाला ऑप्शन, तो आपको इस पे कर देना है टच। जैसे दोस्तों आप इस पे टच करेंगे तो यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दिख रहे होंगे। तो फर्स्ट ऑप्शन है होम स्क्रीन, सेकंड है लॉक स्क्रीन और थर्ड है हमारा home screen and lock screen वाला। तो आप जिस तरीके का वॉलपेपर लगाना चाहते हैं, यानी कि होम स्क्रीन पे लगाना चाहेंगे तो फर्स्ट सेलेक्ट करना है, लॉक स्क्रीन पर लगाना है तो सेकंड और थर्ड पे है। अगर आप चाहते हैं लॉक स्क्रीन और होम स्क्रीन दोनों पे सेम वॉलपेपर हो तो आपको ये सिलेक्ट कर लेना है। जैसे आप इसको सिलेक्ट कर लेंगे तो आप देखेंगे कि आपका ये वॉलपेपर वो चेंज हो जाएगा और ये हमारा होम स्क्रीन पे और लॉक स्क्रीन पे दोनों पे सेम वॉलपेपर लग गया है। तो इस तरह दोस्तों आप कोई भी वॉलपेपर चेंज कर सकते हैं अपने Jio Phone Next के मोबाइल में से। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी प्लीज इसको लाइक कीजिएगा एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.